आत्म स्रीमत भगवद गीता के गीता सार नाम कक्छा में आपका स्वागत है प्रतेक दिन की भांती आज भी हम लोग स्रीमत भगवद गीता के एक असलोक के द्वारा व्यापक प्रेणा आत्म साथ करें आईए इसका रश्वा स्वादन करें सुख दुखे समे कृत्वा लाभा लाभा जया जया तत्तो युध्धा युजश्वा नैवं पापं वाप्षशे सुख दुखे समे कृत्वा लाभा लाभा जया जया तत्तो युध्धा युजश्वा नैवं पापं वाप्षशे प्रूफ श्रीमर्भागवद गीता पाठ दुईतिये अस्लोक संख्या 38 इन इंग्लिस चेप्टर टू अस्लोक नंबर थर्टीएट शब्दार्थ शुख का अर्थ है सुख दुखे का अर्थ है तथा दुख में समी का अर्थ है संभाव से कित्वा का अर्थ है करके लाव अलाभो का अर्थ है लाव तथा हानी दोनों में जय अजयो का अर्थ है बिजय तथा प्राजय दोनों इस्तिति में दोनों ततह का अर्थ है तत्पश्चात युद्धाय का अर्थ है युद्ध करने के लिए युद्जश्वक का अर्थ है लगो या लरो नो का अर्थ है कभी नहीं एवं का अर्थ है इस्त्रह पापम का अ और और बाप्त स्यसी का अर्थ है प्राप्त करोगे हिंदी अर्थ तुम सुख या दुख हानी या लाव जिजय या प्राजय का विचार किये बिना युद्ध के लिए युद्ध करो ऐसा ग्यान स्री बागवान स्री कृष्ण अर्जुन को युद्ध शेत्र में दे रहे हैं ऐसा करने पर तुम्हे कोई पाप नहीं लगेगा in English word meaning शुख means happiness दुख means distress समे means in equanimity कृत्व means doing so लाभर अलाभव means both profit and loss जया अजया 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 Papa means sinful reaction O Vapshasi O Vapshasi means you will gain now come to know its English translation Do thou fight for the sake of fighting without considering happiness or distress, loss or gain, victory or defeat and by so doing you shall never incur shame This is the message from Lord Shri Krishna to Arjuna in the battlefield of Khrushetra.